किसी भी बैंक का मिनी ब्रांच या फिर CSP ओपन करने के लिए आप लोगों के पास iibf के द्वारा लिया गया BC/BF exam का सर्टिफिकेशन होना चाहिए। अगर आपके पास iibf BC/BF exam का Certificate नहीं होगा तो कोई भी एजेंसी या फिर कोई भी बैंक आप लोगों को BC point के लिए अप्रूवल नहीं देगी। तो आज के इस वीडियो में मैं आप लोगों को बताने वाला हूं कि कैसे आप लोग Indian Institute of Banking and Finance के द्वारा लिया गया BC/BF का एग्जाम के लिए रजिस्ट्रेशन कर सकते हो, आप लोगों को कितना फीस लगने वाला है और किस प्रकार से एग्जाम कंप्लीट होने वाला है, आप लोगों को एग्जाम का कैसे क्वेश्चन एंड आंसर्स मिल सकता है, एग्जाम देने के बाद Certificate आप लोगों को कैसे मिलता है, Certificate download कैसे करते हैं, इन सारे ही टॉपिक्स के बारे में आज के इस वीडियो में आप लोगों को सारी जानकारी पता चल जाएगी। तो वीडियो को लास्ट तक जरूर देखिएगा। चलिए आज की इस कमाल के वीडियो को शुरू करते हैं। सबसे पहले हम लोग जानेंगे कि iibf BC/BF exam के लिए कैसे आप अपना रजिस्ट्रेशन कर सकते हो। उसके बाद हम लोग बाकी सारे टॉपिक्स के बारे में बात करेंगे। तो रजिस्ट्रेशन कंप्लीट करने के लिए टोटल दो प्रोसेस आप लोगों को यहाँ पर मिलने वाले हैं। अगर आप लोगों के पास CSC ID है तो आप लोग अपने डिजिटल सेवा पोर्टल से भी इस एग्जाम के लिए अपना रजिस्ट्रेशन कर सकते हो, और अगर आप लोगों के पास CSC ID नहीं है तो आप लोग इसके ऑफिशियल वेबसाइट से भी अपना रजिस्ट्रेशन कंप्लीट कर सकते हो। लेकिन बस इतना फर्क है कि अगर आप लोग अपने डिजिटल सेवा पोर्टल से रजिस्ट्रेशन करते हो तो आप लोगों को पेमेंट अपने CSC wallet से करना होता है। वहीं अगर आप लोग इसके ऑफिशियल वेबसाइट से अपना रजिस्ट्रेशन कंप्लीट करोगे तो आप लोगों को यहाँ पर पेमेंट के बहुत सारे मेथड्स मिल जाते हैं, जैसे कि UPI, debit card, credit card, internet banking. तो आप लोग अपने हिसाब से रजिस्ट्रेशन को कंप्लीट कर सकते हो, या तो इसके ऑफिशियल वेबसाइट से या फिर डिजिटल सेवा पोर्टल से। तो दोनों ही प्रोसेस के बारे में मैं इस वीडियो में आप लोगों को बताने वाला हूं। सबसे पहले हम लोग बात कर लेते हैं कि CSC ID के थ्रू कैसे आप लोग iibf BC/BF exam का रजिस्ट्रेशन कर सकते हो। तो BC/BF exam का रजिस्ट्रेशन करने के लिए आप लोगों को अपने डिजिटल सेवा पोर्टल में लॉगिन करना होगा। उसके बाद यहाँ पर आप लोगों को सर्च का बटन मिल जाएगा। सिंपली आप लोग सर्च वाले ऑप्शन पर क्लिक करोगे और यहाँ पर आप लोगों को एग्जाम टाइप कर देना है। इसके बाद यहाँ पर आप लोगों को थर्ड वाले सर्विस पर क्लिक करना होगा। इस प्रकार का न्यू टैब में पेज ओपन हो जाएगा। रजिस्ट्रेशन कंप्लीट करने के लिए इस एप्लीकेशन फॉर्म को आप कंप्लीटली फिल करोगे, उसके बाद ही आप लोगों को पेमेंट का ऑप्शन आएगा। तो एप्लीकेशन फॉर्म को फिल करने के लिए सबसे पहले आप लोगों को अपना बेसिक डिटेल्स यहाँ पर फिल करना होगा। बेसिक डिटेल्स में फर्स्ट नेम का सिलेक्शन यहाँ से आप लोग करोगे। आप लोगों को अपना टाइटल का सिलेक्शन यहाँ से कर लेना है। उसके बाद फर्स्ट नेम को यहाँ पर फिल कर देना है। अगर आप लोगों का कोई मिडिल नेम है तो आप लोग मिडिल नेम को यहाँ पर फिल करोगे, अन्यथा लास्ट नेम को यहाँ पर फिल कर दोगे। उसके बाद कॉन्टैक्ट डिटेल्स यहाँ पर आप लोगों को फिल करना होगा। कॉन्टैक्ट डिटेल्स में एड्रेस लाइन वन में आप लोगों को अपने विलेज और पोस्ट का डिटेल्स फिल कर देना है। उसके बाद एड्रेस लाइन टू में आप लोग अपने ब्लॉक या फिर तहसील का डिटेल्स फिल कर सकते हो। फिर आप लोगों को अपने डिस्ट्रिक्ट का नाम यहाँ पर फिल कर देना होगा। उसके बाद अपने सिटी का नाम यहाँ पर आप लोग फिल कर दोगे। उसके बाद स्टेट का सिलेक्शन यहाँ से आप लोग करोगे। फिर आप लोगों को यहाँ पर अपना पिन कोड फिल कर देना है। उसके बाद डेट ऑफ बर्थ का सिलेक्शन यहाँ से आप लोगों को करना होगा, जिसमें आप लोग डे का सिलेक्शन यहाँ से करोगे कि कौन से तारीख में आप लोगों का जन्म हुआ था।
उसके बाद मंथ का सिलेक्शन यहाँ से आप लोग करोगे, उसके बाद ईयर का सिलेक्शन यहाँ से आप लोग कर लोगे। उसके बाद नीचे स्क्रॉल करोगे, एप्लीकेशन फॉर्म में आपको जेंडर का ऑप्शन मिलेगा, जिसमें आप लोग अपने जेंडर का सिलेक्शन यहाँ से करोगे। उसके बाद क्वालिफिकेशन का डिटेल्स यहाँ पर आप लोगों को फिल करना होगा। अगर आप लोग अंडर ग्रेजुएट हो, यानी कि आप लोगों का ग्रेजुएशन अभी तक कंप्लीट नहीं हुआ है, तो आप लोग यहाँ पे फर्स्ट वाले ऑप्शन को सेलेक्ट करोगे। अगर आप लोगों का ग्रेजुएशन कंप्लीट हो चुका है तो आप लोग यहाँ पे ग्रेजुएट वाले ऑप्शन को सेलेक्ट करोगे। अगर आप लोगों ने अपना पोस्ट ग्रेजुएशन भी कंप्लीट कर लिया है, जिसे पीजी कहा जाता है, तो आप लोगों को यहाँ पे पोस्ट ग्रेजुएट वाले ऑप्शन पर क्लिक करना होगा। तो मैंने फिलहाल यहाँ पे अंडर ग्रेजुएट को ही सेलेक्ट किया हुआ है। इसके बाद हमें स्पेसिफाई वाले ऑप्शन पर क्लिक करना होगा। यहाँ पर आप लोगों को टोटल दो ऑप्शन मिल जाते हैं, एचएससी और एसएससी का। अगर आप लोगों ने क्लास ट्वेल्थ पास किया हुआ है तो आप लोग एचएससी वाले ऑप्शन को सेलेक्ट करोगे। अगर आप लोगों ने क्लास टेंथ पास किया हुआ है तो आप लोग यहाँ पे एसएससी वाले ऑप्शन को सेलेक्ट करोगे। उसके बाद ईमेल आईडी यहाँ पर आप लोग फिल करोगे। इसी ईमेल आईडी में आप लोगों का एडमिट कार्ड और आपका Certificate सेंड किया जाता है, तो ईमेल आईडी को सही से आप लोगों को फिल करना होगा। उसके बाद नीचे स्क्रॉल करोगे, कॉन्टैक्ट डिटेल्स में आप लोगों को Mobile नंबर यहाँ पे फिल करना होगा, आपका आधार कार्ड नंबर यहाँ पे आपको फिल करना होगा। उसके बाद कुछ डॉक्यूमेंट्स भी यहाँ पर आप लोगों को अपलोड करने पड़ेंगे, जैसे कि सबसे पहले आप लोगों को अपना फोटोग्राफ यहाँ से अपलोड कर देना है। उसके बाद यहाँ पर आप लोगों को अपना सिग्नेचर भी अपलोड करना होगा। सिग्नेचर अपलोड करने के लिए चूज फाइल वाले बटन पर क्लिक करोगे और यहाँ से आप लोग अपने सिग्नेचर को सेलेक्ट कर लोगे। उसके बाद यहाँ पर आप लोगों को आईडी प्रूफ भी सेलेक्ट करना होगा, जिसमें आप लोग ड्राइविंग लाइसेंस, पैन कार्ड या फिर पासपोर्ट तीनों में से किसी एक डॉक्यूमेंट को दे सकते हो। फिलहाल मैं पैन कार्ड को अपलोड करूंगा, इसलिए पैन कार्ड वाले ऑप्शन को सेलेक्ट कर लूंगा और यहाँ से पैन कार्ड का नंबर फिल कर दूंगा। और इस डॉक्यूमेंट को हमें अपलोड भी करना होगा, तो डॉक्यूमेंट अपलोड करने के लिए यहाँ पे हम लोग चूज फाइल वाले ऑप्शन पर क्लिक करेंगे और यहाँ से हम लोग अपने पैन कार्ड को सेलेक्ट कर लेंगे। और ये सारे ही डॉक्यूमेंट्स आप लोगों को जेपीजी फॉर्मेट में करने होंगे और जेपीजी फॉर्मेट में करने के साथ कितने साइज में करने हैं उसका भी डिटेल्स यहाँ पर दिया गया है। जैसे कि आप लोगों का फोटो और सिग्नेचर 8 से 20 केबी के बीच में होना चाहिए और आप लोगों का डॉक्यूमेंट यानी कि पैन कार्ड 8 केबी से 25 केबी के बीच में होना चाहिए। तो अब हम लोग यहाँ पे एग्जाम का डिटेल्स को फिल करेंगे। एग्जाम के डिटेल्स को फिल करने के लिए एग्जाम डिटेल्स वाले सेक्शन में आ जाएंगे। यहाँ पर आप लोगों को एग्जाम नेम का सिलेक्शन नहीं करना है, ऑटोमेटिकली ही certificate examination for business correspondence का ऑप्शन आ जाएगा। फी अमाउंट का ऑप्शन यहाँ पर आप लोगों को मिलता है कि कितना फी लगने वाला है। तो फी अमाउंट को देखने के लिए सबसे पहले आप लोगों को अपने मीडियम का सिलेक्शन यहाँ से कर लेना होगा। कौन से मीडियम में आप लोग अपने एग्जाम को देना चाहते हो उस लैंग्वेज का सिलेक्शन यहाँ से आप लोग करोगे। उसके बाद सेंटर का नेम यहाँ से आप लोग सेलेक्ट कर लोगे। सेंटर नेम सेलेक्ट करने के लिए आप लोगों को अपने डिस्ट्रिक्ट का या फिर सिटी का नेम को यहाँ पर फिल करना है। उसके बाद आपके सामने आपके डिस्ट्रिक्ट का नेम यहाँ पर आ जाएगा। आप लोगों को सिंपली अपने डिस्ट्रिक्ट का सिलेक्शन यहाँ से कर लेना है। उसके बाद यहाँ पर आप लोगों को वेन्यू का ऑप्शन मिल जाता है, यानी कि एग्जाम सेंटर का नेम सिलेक्शन करना होगा।
एग्जाम सेंटर का सिलेक्शन करने के लिए सेलेक्ट वाले ऑप्शन पर आप क्लिक करोगे। यहाँ पर आप लोग देख सकते हो मेरे डिस्ट्रिक्ट में इतने सारे एग्जाम सेंटर्स अवेलेबल हैं, तो मेरे नज़दीक में जो भी एग्जाम सेंटर अवेलेबल है उसे हम लोग यहाँ पे सेलेक्ट कर लेंगे। अब एग्जाम सेंटर का कंप्लीट एड्रेस देखने के लिए आप लोगों को सिंपली इस एग्जाम सेंटर वाले ऑप्शन पर अपने कर्सर को होल्ड करके रखना है। यहाँ पर आप लोग देख सकते हो कि इस एग्जाम सेंटर का कंप्लीट एड्रेस यहाँ पर आ चुका है, साथ ही साथ इस एग्जाम सेंटर का कॉन्टैक्ट नंबर भी यहाँ पर आ चुका है। और एग्जाम सेंटर को सेलेक्ट करने से पहले आप लोगों को एग्जाम सेंटर वाले कॉन्टैक्ट नंबर पे कॉन्टैक्ट कर लेना चाहिए और सारे ही डिटेल्स को पता कर लेना चाहिए कि कौन से डेट में सीट्स अवेलेबल हैं। तो हम लोग यहाँ से अपने एग्जाम सेंटर को सेलेक्ट करेंगे। उसके बाद यहाँ पर आप लोग देख सकते हो कि हमारा फी अमाउंट शो हो चुका है, आठ सौ रुपये प्लस जीएसटी हमें लगने वाले हैं। ये इसका फाइनल अमाउंट नहीं है क्योंकि जीएसटी का जो भी परसेंटेज है वो हमारे पेमेंट गेटवे में आएगा। पेमेंट गेटवे में हमें पता चल जाएगा कि कितना फीस हमें लगने वाला है। तो वेन्यू को सेलेक्ट कर लेने के बाद आप लोगों को यहाँ पे डेट का सिलेक्शन करना होगा कि कौन से डेट में आप लोग अपने एग्जाम को देना चाहते हो। तो डेट का सिलेक्शन यहाँ से आप लोग अपने हिसाब से करोगे। उसके बाद टाइम का सिलेक्शन यहाँ से आप लोग करोगे। फिलहाल मैं 10 बजे इस एग्जाम को देना चाहता हूँ तो 10 बजे का सिलेक्शन मैं यहाँ से कर लूँगा। यहाँ पर मैं आप लोगों को बता दूँ कि आप लोगों का एग्जाम दो घंटे का होने वाला है। दो घंटे में आप लोगों को अपने एग्जाम को क्लियर करना होगा। उसके बाद कितने सीट्स अवेलेबल हैं सेंटर में यहाँ पे आप लोगों को शो हो जाएगा। उसके बाद यहाँ पर आप लोगों को सेंटर का कोड भी सेलेक्ट हो जाएगा। उसके बाद आप लोगों को कुछ भी नहीं करना है, नीचे आप लोगों को स्क्रॉल करना है और यहाँ पर आप लोगों को I accept वाले ऑप्शन पर टिक करना होगा। इस कैप्चा को यहाँ पर आप लोगों को फिल करना होगा और preview and proceed for payment वाले ऑप्शन पर क्लिक करना होगा। Preview and proceed for payment वाले ऑप्शन पर क्लिक करने के बाद पूरा एप्लीकेशन फॉर्म का प्रीव्यू आपके सामने ओपन हो जाता है। आप लोग अपने सारे डिटेल्स को मैच कर लोगे और प्रोसीड फॉर पेमेंट वाले ऑप्शन पर क्लिक करोगे। उसके बाद आपके सामने CSC का पेमेंट गेटवे ओपन हो जाता है। यहाँ पर आप लोगों को वैलेट अमाउंट से कितना कट होगा, साथ ही साथ सेल अमाउंट कितना है, इनके बारे में भी सारी डिटेल्स यहाँ पर मिल जाएगी। साथ ही साथ यहाँ पर आप लोग देख सकते हो पेमेंट कंप्लीट करने के लिए CSC आईडी का पासवर्ड यहाँ पर आप लोग फिल करोगे। पेमेंट कंप्लीट होने के बाद कुछ इस प्रकार का पेज में आप लोगों को रिडायरेक्ट कर दिया जाएगा। यहाँ पर आप लोग अपना रजिस्ट्रेशन नंबर देख सकते हो, साथ ही साथ आप लोगों को यहाँ पर अपना पासवर्ड भी मिल जाएगा। यह पासवर्ड IIBF के द्वारा ही जनरेट किया गया है, आप लोगों ने कहीं पर भी अपना पासवर्ड को फिल नहीं किया है। तो अपने रजिस्ट्रेशन नंबर और पासवर्ड को आप लोग नोट करके रख लीजिए। और नीचे स्क्रॉल करोगे तो यहाँ पर आप लोगों को टोटल दो ऑप्शंस मिल जाते हैं। पहला तो लॉग आउट का है और दूसरा होम का बटन आप लोगों को यहाँ पर मिलता है। आप लोगों को अपना डैशबोर्ड देखने के लिए होम वाले बटन पर क्लिक करना होगा और अगर होम बटन पर क्लिक करने के बाद आपका डैशबोर्ड ओपन नहीं हो रहा है, आप लोग लॉगिन नहीं कर पा रहे हो, तो आप लोग इसके ऑफिशियल वेबसाइट से भी लॉगिन कर सकते हो। ऑफिशियल वेबसाइट से लॉगिन करने के लिए आप लोगों को नीचे डिस्क्रिप्शन में लिंक मिल जाएगा। सिंपली आप लोगों को इस वाले लिंक पर क्लिक करना होगा और उसके बाद यहाँ पर आप लोगों को लॉगिन का बटन मिल जाएगा। आप लोग लॉगिन वाले बटन पर क्लिक करोगे, यहाँ पर आप लोगों को नॉन मेंबर वाले ऑप्शन पर क्लिक करना होगा। उसके बाद आप लोगों को अपना रजिस्ट्रेशन नंबर यहाँ पर फिल करना है। रजिस्ट्रेशन नंबर आप लोगों को पेमेंट कंप्लीट करने के बाद मिलता है और आप लोगों को पासवर्ड भी उसी पेज में मिलता है। तो रजिस्ट्रेशन नंबर और पासवर्ड को यहाँ पर आप लोग फिल करोगे और इस कैप्चा को यहाँ पर फिल करोगे और सबमिट वाले बटन पर क्लिक करोगे।
सबमिट पर क्लिक करने के बाद इस प्रकार का पेज आपके सामने ओपन हो जाता है। कुछ नोटिफिकेशन यहाँ पर आप लोगों को ओपन होती है। आप लोगों को सिंपली ओके वाले बटन पर क्लिक करना होगा, फिर से ओके वाले बटन पर क्लिक करना होगा। तो इस प्रकार से आपका डैशबोर्ड ओपन हो जाता है। यहाँ पर आप लोगों को कुछ बेसिक से ऑप्शंस मिलते हैं, जैसे कि अगर आप लोगों को फिर से किसी एग्जाम के लिए अप्लाई करना है तो आप लोग इस वाले ऑप्शन पर क्लिक कर सकते हो। अगर आप लोगों को अपना एप्लीकेशन हिस्ट्री देखना है कि कौन कौन से एप्लीकेशन फॉर्म आप लोगों ने फिल किए हुए थे तो आप लोगों को सिंपली इस वाले ऑप्शन पर क्लिक करना होगा। अगर आप लोगों को अपना एडमिट कार्ड download करना है तो आप लोगों को download एडमिट कार्ड वाले ऑप्शन पर क्लिक करना होगा। उसके बाद आपके सामने इस प्रकार का पेज ओपन हो जाएगा। यहाँ पर आप लोगों को सिंपली इस वाले ऑप्शन पर क्लिक कर देना है। उसके बाद आपके सामने आपका एडमिट लेटर इस प्रकार से ओपन हो जाएगा। आप लोगों को इस एडमिट कार्ड को प्रिंट कर लेना है या फिर पीडीएफ में सेव कर लेना है। तो पीडीएफ में सेव करने के लिए यहाँ पर आप लोगों को ऑप्शन मिल जाता है सेव एज पीडीएफ। आप लोग सिंपली इस वाले ऑप्शन पर क्लिक करोगे। उसके बाद आप लोगों को यहाँ पर ऑप्शन मिल जाता है ट्रांजैक्शन डिटेल्स का। आप लोग अपने ट्रांजैक्शन का डिटेल्स यहाँ से देख सकते हो कि कितना का ट्रांजैक्शन आप लोगों ने किया था। उसके बाद प्रोफाइल को आप एडिट भी कर सकते हो, आप लोग अपने पासवर्ड को भी यहाँ से चेंज कर सकते हो। और लास्ट में आप लोगों को ऑप्शन मिल जाता है लॉग आउट का। तो अभी तक मैंने आप लोगों को बता दिया कि आप लोग कैसे अपना रजिस्ट्रेशन कंप्लीट कर सकते हो, कैसे आप लोग अपने एडमिट कार्ड को download कर सकते हो। एडमिट कार्ड को download करके आप प्रिंट कर लोगे और जो भी एग्जाम डेट का सिलेक्शन आप लोगों ने किया होगा उस एग्जाम डेट को आप लोग अपने सेंटर में विजिट करोगे और वहां पे अपना एग्जाम को क्लियर कर लोगे। एडमिट कार्ड के साथ आप लोगों को एक आईडी प्रूफ भी अपने साथ ले जाना है। आप लोगों को अपना आधार कार्ड या फिर पैन कार्ड आपके साथ ले जाना होगा। अब यहाँ पर बात आ जाती है कि किस प्रकार से आप लोगों को एग्जाम क्लियर करना है, एग्जाम में कौन-कौन से क्वेश्चंस एंड आंसर्स आप लोगों को पूछे जाते हैं। तो क्वेश्चन एंड आंसर्स के लिए मैं एक स्पेशल वीडियो बना दूंगा। हालांकि मैंने ऑलरेडी अपने चैनल में वीडियो बनाए हुए हैं क्वेश्चन एंड आंसर्स के लिए और उसका पीडीएफ भी मैंने अपने टेलीग्राम चैनल में दिया हुआ है। तो अगर आप लोग टेलीग्राम ग्रुप में अभी तक जुड़े हुए नहीं हैं तो आप लोग हमारे टेलीग्राम ग्रुप से जुड़ सकते हैं, जहां पर आप लोगों को iibf exam से रिलेटेड जितने भी क्वेश्चन एंड आंसर्स हैं वो सारे ही क्वेश्चन आंसर्स पीडीएफ फॉर्मेट में मिल जाएंगे। और साथ ही साथ एक जरूरी चीज मैं आप लोगों को बताने भूल ही गया, मैंने वीडियो के शुरुआत में बात किया हुआ था कि बिना CSC ID के थ्रू कैसे आप लोग अपना रजिस्ट्रेशन कंप्लीट कर सकते हो। तो बिना CSC ID के अपना रजिस्ट्रेशन कंप्लीट करने के लिए आप लोगों को बेसिकली IIBF के ऑफिशियल वेबसाइट में आना होगा। इसका डायरेक्ट लिंक आपको डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगा। यहाँ पर आने के बाद आप लोगों को एक ऑप्शन मिल जाता है BCBF का। आप लोग सिंपली इस वाले ऑप्शन पर क्लिक करोगे। यहाँ पर आप लोगों को एक ऑप्शन मिल जाता है अप्लाई नन मेंबर्स का। सिंपली आप लोग इस वाले ऑप्शन पर क्लिक करोगे। उसके बाद आपके सामने इस प्रकार का पेज ओपन हो जाता है। यहाँ पर आप लोगों को लॉगिन करने का ऑप्शन मिलता है, लेकिन आप लोग नीचे देखोगे तो यहाँ पर आप लोगों को if you have not registered click here to register वाला ऑप्शन मिलता है। बेसिकली आप लोगों को इस वाले ऑप्शन पर क्लिक करना है।
लेकिन दोस्तों कुछ दिनों से यह पेज काम नहीं कर रहा है। यहाँ पर आप लोग देख सकते हो एक्सेस डिनाइड का नोटिफिकेशन आ रहा है, यानी कि कुछ टेक्निकल प्रॉब्लम्स या फिर iibf के द्वारा इस लिंक को अभी एक्सपायर कर दिया गया है। आप लोगों को यहाँ पर एप्लीकेशन फॉर्म फिल करने का कोई भी ऑप्शन नहीं दिया जा रहा है। लेकिन दोस्तों बिना CSC आईडी के थ्रू इसी प्रकार से यहाँ पर रजिस्ट्रेशन कंप्लीट होता था। मैंने यहाँ पे खुद से अपना रजिस्ट्रेशन यहीं से कंप्लीट किया हुआ था। अगर आप लोगों को अभी iibf exam का रजिस्ट्रेशन कंप्लीट करवाना है तो आप लोगों को अपने नजदीकी CSC सेंटर में जाना होगा और वहीं से पेमेंट कंप्लीट करवाना होगा। अब एग्जाम को क्लियर करने के बाद आप लोगों को iibf का Certificate 45 डेज में आपके ईमेल आईडी में सेंड कर दिया जाता है। लेकिन अगर आप लोगों को Certificate की बहुत ज़्यादा ज़रूरत है, आप लोगों को तुरंत ही अपना Certificate चाहिए, तो इसके लिए एक लिंक को भी एक्टिव किया गया है। उसका लिंक आपको नीचे डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगा, जिसमें आप क्लिक करोगे तो इस प्रकार का पेज आपके सामने ओपन हो जाएगा। यहाँ से आप लोग अपने Certificate को download कर सकते हो। Certificate download करने के लिए अपना रजिस्ट्रेशन नंबर यहाँ पे फिल करोगे, उसके बाद कैप्चा को फिल करोगे, गेट डिटेल्स पर क्लिक करोगे, ओटीपी से वेरिफिकेशन करने के बाद आप लोगों का Certificate यहाँ से download हो जाएगा। तो कुछ इस प्रकार से ये सारी डिटेल्स आप लोगों को मैंने इस वीडियो के थ्रू बता दी। आशा करता हूँ कि यह वीडियो आप लोगों को हेल्पफुल लगी होगी। वीडियो अच्छा लगा होगा तो वीडियो को लाइक कर दीजिएगा, चैनल को सब्सक्राइब जरूर करिएगा। मैं मिलता हूँ आपसे ऐसे नए अगले वीडियो में, तब तक के लिए टाटा एंड गुड बाय दोस्तों।